Hello everyone, welcome और welcome back to your own channel at Saral Psychology. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं AIIMS से निकली हुई एक वैकेंसी के बारे में। AIIMS दिल्ली की ये वैकेंसी है और यहाँ पर जो है एप्लीकेशन इनवाइट किए गए हैं टेम्प्रेरी पोस्ट के लिए और ये आईसीएमआर से फंडेड है प्रोजेक्ट और जो वैकेंसी है वो आईसीएमआर से फंडेड है, ठीक है। Now the name of the post is project technical support and vacancy एक है जिसमें ग्रेजुएशन डिग्री रिक्वायर्ड है। अगर आपके पास ग्रेजुएशन नहीं है तो आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए सोशल वर्क में, सोशियोलॉजी विद थ्री इयर्स का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। मतलब इनमें से कोई भी एक चीज़ और तीन साल का एक्सपीरियंस आपसे मांगा गया है। या तो आपके पास ग्रेजुएशन हो psychology में, सोशल वर्क में या सोशियोलॉजी में, और प्लस उसके साथ आपका तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगर आपके पास ये नहीं है तो आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, किसमें, या तो psychology में या सोशल वर्क में या सोशियोलॉजी में। नाउ एज लिमिट यहाँ पे आपको बताया गया है कि एटीन से थर्टी फाइव ईयर्स के बीच में अगर आप आते हैं तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही एज रिलैक्सेशन दिया हुआ है जो कि ओबीसी के लिए तीन साल पाँच साल जो भी होता है अकॉर्डिंग टू इनके जो वेबसाइट पे रूल्स दिए होंगे उसमें, उसके अकॉर्डिंग। नाउ डिज़ायरेबल्स हैं कि अगर आपको कोई प्रायर एक्सपीरियंस है जैसे कि रिसर्च फील्ड में रिलेटेड टू मेंटल हेल्थ या एडिक्शन डिसऑर्डर से, तो आपको प्रेफरेंस दी जा सकती है। नाउ कंसोलिडेटेड जो आपका सैलरी रहेगा वो ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज़ रहेगा। कंसोलिडेटेड का मतलब होता है कि आपका ट्रैवलिंग सब कुछ उसमें इंक्लूडेड होगा, आपको कुछ भी अलग से नहीं मिलेगा, आपको twenty eight thousand rupees monthly fee मिलेगी, प्लस आपको एच आर ए मिलेगा as admissible. Now eligible candidates को सबमिट करना है ये पर्टिकुलर गूगल फॉर्म फिल करना है। लास्ट डेट है इसका आपका अगस्त थर्टी, तो तीस अगस्त आपका जो है लास्ट डेट है टिल फाइव पी एम, मतलब तीस तारीख को पाँच बजे से पहले पहले शाम तक आपको फिल कर लेना है फॉर्म। और फिर आपको जो है interview के लिए दे कॉल यू और message you, mail you, whatever they want to do. Okay, तो ये पर्टिकुलर आपका वैकेंसी है, दैट्स इट। गूगल फॉर्म का लिंक मैं कोशिश करूँगी कि आपको प्रोवाइड करा सकूँ डिस्क्रिप्शन में, और नहीं मिलेगा तो आप साइट से जाके भी, जो दिल्ली की साइट है AIIMS दिल्ली की साइट, वहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। वरना मैं ट्राई करूँगी कि मैं आपको प्रोवाइड करा दूँ डिस्क्रिप्शन में। Okay, that's it, thank you so much and stay tune, connected with me and thank you so much, bye bye.